अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम जीके सॉल्व करेंगे, ठीक है। आपकी बुक का नाम है a comprehensive book of general knowledge. सबसे पहले हम इसका कंटेंट ओपन कर लेते हैं और देखते हैं आपके पी ए फर्स्ट का सिलेबस क्या है, ठीक है। तो कंटेंट ओपन कर लिए और यहाँ देखिए पी ए फर्स्ट में आपके कितने चैप्टर आ रहे हैं टोटल। टोटल चैप्टर आपके पी ए फर्स्ट में फर्स्ट टू फोर्टीन है, यानी फोर्टीन चैप्टर्स हैं, जिसमें हम पार्ट फर्स्ट में तीन चैप्टर करा चुके हैं। फिर पार्ट टू में हमने फोर टू सिक्स यानी इसमें भी तीन चैप्टर कराए। फिर पार्ट थ्री में हमने सेवन टू टेन कराए, यानी फोर चैप्टर, ठीक है, चार चैप्टर इसमें कराए थे पार्ट थ्री में। आज हमें करने हैं part four. Part four में हमें इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, इसमें हमें चार चैप्टर करने हैं। तो सबसे पहले इलेवन चैप्टर ओपन कर लिए पेज नंबर एटीन पे, ठीक है, पेज नंबर एटीन ओपन करिए, चैप्टर नंबर इलेवन। अब यहाँ पर है part 4, यहाँ पर part 4 लिख लिए, मेंशन कर दिए part 4। यहाँ पर डेट मेंशन कर दिए उस दिन की जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगी, या जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी उस दिन की यहाँ पर डेट लिख दिएगा। ब्रांड्स एंड स्लोगन, अब आपने कुछ कंपनी देखी होंगी उनकी, जैसे Raymond, Thums Up, Samsung, Panasonic, Nokia Airways, Nokia, JVC, ठीक है, वीडियोकॉन, रैम और Raymond, Bajaj, Citi Bank, JK tyre, MRF, जो भी जितनी भी कंपनी आपने देखी हैं, कुछ में से इनके यहाँ पर ब्रांड्स के नाम दिए हैं और उनके स्लोगन्स दिए हैं कि उस कंपनी ने मतलब उस नाम से रिलेटेड या उससे रिलेटेड क्या स्लोगन दिए, ठीक है। जैसे स्लोगन आपने सुना होगा, जय जवान जय किसान, या तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूँ। इसी तरह से ये कुछ ब्रांड्स हैं, कंपनी के ब्रांड्स हैं जिन्होंने अपने अपने स्लोगन्स दिए हैं। पहला है यहाँ पर है, स्टार्ट करते हैं। A slogan is a striking और memorable and catchy phrase usually use to advertise और promote something. अब ये स्लोगन होता क्या है? स्लोगन एक स्ट्राइकिंग, मेमोरेबल, स्ट्राइकिंग मतलब जो इंसान के दिमाग में बिल्कुल हिट कर जाए, मेमोरेबल मतलब जिससे कुछ याद जुड़ी हो, एंड कैची फेस मतलब जिससे इंसान कुछ कैच कर पाए या अट्रैक्टिव बनाने के लिए। किस लिए यूज़ करता है इंसान? यूजुअली यूज टू एडवर्टाइज और प्रमोट समथिंग, अपनी कुछ चीज़ को एडवर्टाइज करने के लिए या प्रमोट करने के लिए, उसके प्रमोशन के लिए क्या करता है इंसान, स्लोगन्स यूज़ करता है। जैसे जब, अ, इलेक्शंस होते हैं तो कुछ लोग जो नेता होते हैं उनके लिए क्या करते हैं, स्लोगन्स यानी नारे यूज़ करते हैं, ठीक है, नारे यूज़ करते हैं लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है, अपने आप को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। तो अब पहला है here the log, logos, logos of some popular companies. अब कुछ पॉपुलर कंपनीज के लोगो दिए हुए हैं यहाँ पर। Take the help of the clue box to write the slogans for the following. अब यहाँ पर हेल्प बॉक्स की मदद से इन कंपनीज के हमें स्लोगन्स लिखने हैं, ठीक है, जो इन कंपनीज ने स्लोगन्स दिए थे। जैसे नाइक है, नाइक जो कंपनी है उसने अपना क्या नाम दिया था, ये नाइक का स्लोगन है, ठीक है। नाइक जो ब्रांड है उस पर जो स्लोगन आता है, उस पर जो, आ, सॉरी जो लोगो आता है, जो उनका निशान है, जो साइन है उनका, उसे कहते हैं लोगो। तो लोगो जो आता है इस तरह से आता है। इसका इन्होंने जो स्लोगन दिया था उसका मतलब क्या है, जस्ट do it, ठीक है।
जस्ट डू इट. फिर नेक्स्ट है थम्सअप, ये कोल्ड ड्रिंक जो होती है, सॉफ्ट ड्रिंक जिसे कहते हैं, ठीक है। इसका थम्सअप का क्या, क्या है, टेस्ट द थंडर, ठीक है, टेस्ट द थंडर, आपने इसका एडवर्टाइजमेंट भी देखा होगा। तो इसका ये स्लोगन है जो इनकी कंपनीज ने दिया हुआ है, ठीक है। फिर सैमसंग जो है मोबाइल की कंपनी है जो सैमसंग, और बाकी चीज़ें भी बनाती है सैमसंग। इसका मतलब क्या है, इमेजिन। इन्होंने जो अपना स्लोगन दिया है इसका क्या है, इमेजिन, इमेजिन करना मतलब सोचना। पैनासोनिक, पैनासोनिक भी कंपनी है, मोबाइल, टेलीविजन्स और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आती हैं इसकी, लैपटॉप्स, कंप्यूटर, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, आइडियाज़ फॉर लाइफ। पैनासोनिक का मतलब क्या होता है, आइडियाज़ फॉर लाइफ। नेक्स्ट है हमारा सिटी बैंक। सिटी बैंक भी आपने सुना होगा। सिटी बैंक क्या है, इसमें इन्होंने दिया है सिटी नेवर स्लीप्स, ठीक है, सिटी नेवर स्लीप्स का इन्होंने स्लोगन्स दिया। फिर नेक्स्ट है Airways, E T Airways, the enjoy of flying. E T Airways जो है इन्होंने जो स्लोगन्स दिया द जॉय ऑफ फ्लाइंग्स, मतलब उड़ान का मज, उड़ान के मज़े, इनका इसका मीनिंग ये निकल के आ रहा है। और यहाँ पर जो सिटी नेवर स्लीप का मतलब है सिटी कभी नहीं सोता, मतलब सिटी बैंक मतलब हमेशा जागते रहने वाला, ठीक है, हमेशा हेल्पफुल, हेल्पफुल जो हमेशा मदद करता रहे, ठीक है। अपनी ये बैंक को प्रमोट करने के लिए ऐसा नाम बता, इन्होंने ऐसा स्लोगन दिया। फिर नोकिया है, नोकिया का मतलब क्या है, कनेक्टिंग पीपल। जब आपने देखा होगा जब पहले नोकिया के मोबाइल स्टार्ट होते थे या अभी जब जो भी लोग नोकिया यूज़ करते हैं तो उसमें ऐसे दो तरह के दो हाथ आते हैं ऐसे करके मिलते हुए, मतलब कनेक्टिंग पीपल, लोगों को जोड़ता है, इसका मतलब ये है। इन्होंने ऐसा स्लोगन दिया कि लोगों को जोड़ने वाला, कनेक्टिंग पीपल, तो इसका नाम क्या है, नोकिया। फिर है J V C, J V C क्या है, ये भी एक कंपनी है, इसका नाम क्या है, द परफेक्ट एक्सपीरियंस। इन्होंने क्या दिया, इसका स्लोगन दिया द परफेक्ट एक्सपीरियंस। नेक्स्ट है हमारा बजाज। बजाज आपने देखा होगा, बजाज के कंप्यूटर, सॉरी, बजाज के पहले स्कूटर आते थे और यूटेंसिल्स यानी बर्तन आते हैं, बजाज के कुकर आते हैं। तो इसका क्या है, डिस्टिंक्टली अहेड, ठीक है, इसका क्या है स्लोगन, डिस्टिंक्टली अहेड। यहाँ पर इन्होंने नीचे भी लिख रखा है Bajaj distinctly ahead. Raymond, Raymond आपने तो सुना ही होगा, ये क्या है, एक कपड़े की ब्रांड है, ठीक है, रेमंड। इन्होंने अपना स्लोगन क्या दिया है, अ कंप्लीट मैन, मतलब रेमंड के कपड़े के साथ, रेमंड का जो कपड़ा है, क्लोथिंग है, उसके साथ एक आदमी जो है वो कंप्लीट हो जाता है, मतलब उसमें कोई कमी नहीं रह जाती, ये शो करना चाहा इन्होंने। स्लोगन से सिर्फ और सिर्फ ये अपनी कंपनी की, अपनी ब्रांड की तारीफ़ करते हैं, उसे प्रमोट करते हैं एडवर्टाइज करने के लिए। तो इन्होंने क्या दिया स्लोगन, अ कंप्लीट मैन। फिर वीडियोकॉन, एक्सपीरियंसेस चेंज, वीडियोकॉन, वीडियोकॉन भी आपने सुना ही होगा। इसमें क्या है, एक्सपीरियंस चेंज, मतलब जो आपका एक्सपीरियंस है वो पूरा चेंज हो जाएगा, बदल जाएगा, ऐसा नया एक्सपीरियंस मिलेगा आपको वीडियोकॉन के साथ, इन्होंने ये शो करना चाहा। जेके टायर्स, जेके टायर्स तो आपने सुना ही होगा। जेके टायर्स का स्लोगन्स क्या दिया इन्होंने, लॉन्ग लास्टिंग रेडियल। मत, लॉन्ग लास्टिंग का मतलब होता है ज़्यादा समय तक चलने वाला। तो जेके जो टायर्स होते हैं उन्होंने, इन्होंने ऐसा स्लोगन्स दिया जिससे लोगों को ये लगे कि हाँ ये ज़्यादा सम, लंबे समय तक चलता होगा, अच्छी ब्रांड है, अच्छी कंपनी है।
तो ये सिर्फ ज़्यादा लोग फिर इसे ख़रीदेंगे, तो इसलिए इन्होंने सिर्फ और सिर्फ ये एडवर्टाइज़ करने के लिए ये सारे स्लोगन्स दिए गए हैं, ठीक है, उसके प्रमोशंस के लिए। तो ये क्या हो गया, लॉन्ग लास्टिंग रेडियल्स, यहाँ पर सारे ये सब दिए हैं, ठीक है। जो आपको मेरी स्पेलिंग्स या राइटिंग को समझ में नहीं आए तो यहाँ से आप हेल्प बॉक्स से देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा पेज, पेज नंबर 19 चैप्टर 12, यहाँ पर भी Part 4 मेंशन कर दिए और यहाँ पर भी डेट मेंशन कर दिए। फिर क्या है, अवार्ड्स, ऑनर्स और प्राइजेज। मतलब अवार्ड्स, ऑनर्स और प्राइजेज, प्राइजेज, अवार्ड्स और ऑनर्स तीनों एक ही बात है, कुछ भी कह लिए। ऑनर्स मतलब वो, ऑनर मतलब होता है इज्जत, जो इज्जत के लिए आपको दिया गया अवार्ड ही होता है या प्राइज़ होता है, ठीक है, ये आपको इज्जत के लिए ही दिया जाता है। मतलब आपको ये शो करने के लिए कि आपकी क्या वैल्यू है, ये शो करने के लिए आप किसी को इज्जत देते हैं, ठीक है, यानी अवार्ड देते हैं। रीड एंड अंडरस्टैंड, अब इसे रीड करना है, अंडरस्टैंड करना है, उसे समझना है। पहला क्या है, भारत रत्न। भारत रत्न अवार्ड सुना होगा आपने इसके बारे में। This is India's highest civilian award, ये इंडिया का हाईएस्ट, सबसे ऊँचा, सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। It is given for exceptional work on art, literature, science and recognition, recognition of public service of the highest order. मतलब ये अवार्ड इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और ये कब दिया जाता है, एक्सेप्शनल वर्क मतलब कुछ अनोखा काम करने पर, किस फील्ड में, आर्ट की फील्ड में या किसी लिटरेचर फील्ड में या साइंस की फील्ड में। अगर आप कोई एक्सेप्शनल या, अ, एक्सेप्शनल या अनोखा काम करते हैं जो बिल्कुल ही डिफरेंट हो, जिससे हम तरक्की हो, तो वो उसमें भारत रत्न दिया जाता है। और रिकॉग्निशन ऑफ पब्लिक सर्विस, या पब्लिक सर्विस में आप हेल्प करते हो, यानी जो पब्लिक सर्विस है दूसरे लोगों की मदद करना, या ये कह लिए दूसरों के लिए हेल्प करना, या जैसे कि बहुत सारी ऐसे पब्लिक सर्विस होती हैं जो नॉर्मल कुछ लोग करते हैं, तो उन लोगों को दिया जाता है इन हाईएस्ट ऑर्डर, मतलब ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर, जो सबसे ज़्यादा करता होगा ऊँचे दर्जे पर, क्योंकि ऐसे तो पब्लिक सर्विस बहुत लोग करते हैं, मगर जो हाईएस्ट ऑर्डर में करता होगा उसे दिया जाएगा भारत रत्न। नेक्स्ट हमारा this award is given for exceptional distinguish exceptional and distinguish service in any field. किसी भी फील्ड में एक्सेप्शनल या डिस्टिंग्विश सर्विस आप करते हैं, including service rendered by government servants, और कुछ सर्विस उसमें इंक्लूड हैं जैसे कि जो कि गवर्नमेंट, अ, के ज़रिए दी जाती हैं, कौन सी है वो गवर्नमेंट सर्विसेज हैं, तो उसमें ये अवार्ड आपको दिया जाता है, ठीक है। इसका यहाँ पर नेम मेंशंस नहीं है इन दोनों अवार्ड्स के। नेक्स्ट है this award is given for distinguish service of the a higher order in any field. ये किसी भी फील्ड में अगर आप कोई हायर ऑर्डर का काम करते हैं, कोई ऊँचे दर्जे का काम करते हैं, उसके लिए दिया जाता है, including service render by government servant, और कुछ सर्विसेज ऐसी जो कि गवर्नमेंट सर्विस सर्वेंट के जरिए तौर पर आपको दी गई हो, मतलब कुछ काम ऐसे जो कि आप गवर्नमेंट सर्वेंट हो और उस फील्ड में रहकर, उस जॉब में रहकर वो काम करते हो, यहाँ पर भी ऐसे ही है और यहाँ पर भी ऐसे ही है, तो अवार्ड ये दिए जाते हैं। नेक्स्ट है गैलेंट्री अवार्ड्स। ये गैलेंट्री अवार्ड्स कहे, कहे जाते हैं परमवीर चक्र।
महावीर चक्र और वीर चक्र। परमवीर चक्र में क्या है? It is the highest decoration and is awarded for the act of conspicuous gallantry in the presence of the enemy whether on land, sea और इन द एयर. परमवीर चक्र बहादुरी के तौर पर दिया जाता है ये। इसमें क्या है? ये हाईएस्ट डेकोरेशंस एंड इज, ये हाईएस्ट डेकोरेशंस और is awarded for the act of conspicuous gallantry and the presence of the enemy, in the presence of the enemy. मतलब बहादुरी दिखाना किसी एनिमी के प्रेजेंस में, ऐसा एक्ट अगर आपने किया है, चाहे वो ज़मीन पर हो, हवा में हो या आसमान में हो, मतलब पानी में हो या आसमान में हो, कहीं भी आप ऐसा एक्ट करते हैं जहाँ पर बहादुरी के काम हो, जो कि दुश्मन की प्रेजेंस में आपने ऐसा काम किया हो, किसी की जान बचाई हो या अपनी जान बचाई हो, किसी एनिमी की प्रेजेंस में ऐसा एक्ट किया हो, तो उस पर क्या मिलता है? परमवीर चक्र। महावीर चक्र का मिलता है, it is the second highest decorations, ये सेकंड हाईएस्ट डेकोरेशंस है and is awarded for the act of conspicuous gallantry in the presence of the enemy whether on land, sea और इन द एयर. मतलब यही ये दोनों सेम वर्क है इसका, ये सेकंड हाईएस्ट डेकोरेशन है, मतलब जो लोगों को इज्जत देने के लिए, उन लोगों को इज्जत देने के लिए दिया जाता है जो कि ऐसा एक्ट करते हैं जो कॉन्स्पिशियस गैलेंट्री हो, मतलब कुछ ऐसा एक्ट हो जो कि कॉन्स्पिशियस गैलेंट्री का एक्ट हो, जो कि हवा में किसी एनिमी के प्रेजेंस में किया जाता हो, चाहे हवा में, ज़मीन पर या आसमान या एयर में या वाटर में, कहीं भी, ठीक है, समुंदर में। फिर नेक्स्ट है वीर चक्र। वीर चक्र भी it is the third in order, ये तीसरे दर्जे का है, मतलब ये पहले दर्जे का, ये दूसरे दर्जे का, ये तीसरे दर्जे का अवार्ड है। ये भी सेम इसी जो इसमें काम किया उसी के काम पर है, उसी एक्ट पर ही ये अवार्ड दिया जाता है। अशोका चक्र, अशोका चक्र क्या है? This medal is awarded for the most conspicuous bravery और सम डेयरिंग और pre eminent act of valour और सेल्फ सेक्रीफाइंग ऑन लैंड। मतलब ये अवार्ड कब दिया जाता है? ये मोस्ट कॉन्स्पिशियस यानी बहुत ज़्यादा बहादुरी और सम डेयरिंग और कुछ खतरनाक प्री एमिनेंट एक्ट करने पर ऑफ वैल्यूअर और सेल्फ सेक्रीफाइंग ऑन लैंड, मतलब अपनी ज़मीन के लिए कुछ अपना कुर्बान कर देना या उसकी इज्जत के लिए क्या करना, बहादुरी और कुछ ख़तरनाक काम करना, चाहे वो ज़मीन पर हो, चाहे वो समुंदर से, सी से रिलेटेड हो या हवा में एयर से रिलेटेड हो, but not in the presence of enemy. मगर इसमें कोई एनिमी के प्रेजेंस की ज़रूरत नहीं है कि कोई दुश्मन हो तभी ये काम किया जाए, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ आपकी बहादुरी को देखकर किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि कोई वहाँ पर कोई एनिमी हो, कोई दुश्मन हो तब वहाँ पर बहादुरी दिखाएँ तब मिले अशोका चक्र, ठीक है। अशोका चक्र कब मिलता है? सिर्फ और सिर्फ आपकी बहादुरी पर मिलता है। ये सारे मिलते हैं एनिमी की प्रेजेंस में। अब ये कुछ मेडल्स के यहाँ पर, ट्रॉफीज़ के यहाँ पर आपको अवार्ड्स के क्या दिए हैं, फोटोज पिक्चर्स दी हुई हैं, आपको नाम बताना है। ये क्या है? जीवन रक्षा पदक। क्या नाम है इसका? जीवन रक्षा पदक। फिर ये है अर्जुन अवार्ड, ठीक है, ये क्या है? अर्जुन अवार्ड। ये क्या है? विशिष्ट सेवा मेडल, ये विशिष्ट सेवा मेडल है इसका नाम। अब नेक्स्ट पेज है, Page number 20, chapter 13, part 4, date उस दिन की जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी। ज्योग्राफी की, ज्योग्राफी फैक्ट्स, ज्योग्राफी फैक्ट्स क्या होते हैं? Geography is the science that deals with the study of the earth and its lands. Geography एक ऐसी साइंस है जो कि किस चीज़ की स्टडी को डील करती है, मतलब उसमें हम क्या चीज़ पढ़ते हैं। ज्योग्राफी एक ऐसी ब्रांच है साइंस की जिसमें हम अर्थ और उसके लैंड को, उसके फ्यूचर को, उसके इनहेबिटेंट्स को, उसके फेनोमेना जो उसमें फेनोमेनाज हो रहे हैं उसकी स्टडी करते हैं, उसे क्या कहते हैं हम? Geography. The first person to use the word geography was Eratosthenes. क्या नाम है? एरेटोस्थीन्स। एरेटोस्थीन्स कौन थे? ये एक मैथमेटिशियंस थे ज्योग्राफिक, और ये एक ज्योग्राफर्स थे, मतलब ये मैथमेटिशियंस भी थे, ज्योग्राफर्स भी थे, पोएटिक भी थे, इन्होंने यहाँ तक के म्यूजिक्स, म्यूजिक्स भी थी, लिखे इन्होंने, मतलब ये एक ज्योग्राफर्स थे। अगर हम ज्योग्राफी की बात कर रहे हैं तो ये एक ज्योग्राफर्स थे जिन्होंने जो वर्ड दिया था ज्योग्राफी, जो वर्ड दिया था किसने दिया था? इरेथोस्थीन्स ने। इरेथोस्थीन्स ये एक ज्योग्राफिक, ज्योग्राफर्स थे जो इन सब ज्योग्राफी के बारे में पढ़ते थे, मतलब अर्थ के ऊपर पढ़ते थे, उसके लैंड के, उसके फीचर्स, उसके इनहेबिटेंट्स, उसके फिनोमेना के बारे में, उसके अंदर फिनोमेना क्या क्या चल रहे हैं, ठीक है, उन सब चीज़ों के बारे में पढ़ते थे। और इन्होंने इसका नाम क्या दिया था, इस, इस सब्जेक्ट का नाम, इस साइंस, इस ब्रांच का नाम क्या दिया था? Geography. Geography is divided into two main branches. Geography दो मेन ब्रांच में डिवाइड है। पहली क्या है, एक human geography and physical geography. एक है ह्यूमन ज्योग्राफी और दूसरी है फिजिकल ज्योग्राफी, दो ब्रांच हो गई है। फिर है physical geography focuses on geography as an earth science. Physical geography किस पे फोकस करती है? उस ज्योग्राफी पे फोकस करती है जैसे कि अर्थ साइंस, मतलब अर्थ से related. It aims to understand the physical lithosphere. इसमें हम क्या पढ़ते हैं? फिजिकल लिथोस्फेयर के बारे में, हाइड्रोस्फेयर के बारे में, एटमॉस्फेयर और फिडोस्फेयर के बारे में, ठीक है, फिडोस, पिडोस्फेयर के बारे में पढ़ते हैं। And global flora and fauna pattern, और जो हमारा ग्लोबल फ्लोरा और फौना पैटर्न्स है उसके बारे में पढ़ते हैं, हम उसकी स्टडी करते हैं। Physical geography can be divided into the following broad, broad categories. अब जो फिजिकल ज्योग्राफी है वो जो है कुछ ब्रॉड कैटेगरीज में, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड हो सकती हैं। पहली क्या है हमारी बायोग्राफी, ठीक है, इसमें बायोग्राफी है, बायोग्राफी इसमें अलग है, ये ज्योग्राफी की अलग ब्रांच है। कोस्टल ज्योग्राफी, कोस्टल ज्योग्राफी में क्या है, हम कोस्टल एरियाज से रिलेटेड स्टडी करते हैं, अर्थ के कोस्टल एरियाज से रिलेटेड है ना। Environmental geography and management, environmental geography और मैनेजमेंट में क्या है, हम अपने एनवायरनमेंट से रिलेटेड उससे हम स्टडी करते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं, रिसर्च करते हैं और उसके मैनेजमेंट के लिए हम स्टडी करते हैं। फिर क्या है, ग्लेश-, ग्लेशियोलॉजी। ग्लेशियोलॉजी ग्लेशियर्स से रिलेटेड स्टडी होती है, इसमें ग्लेशियर से रिलेटेड जो ज्योग्राफी स्टडी करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, glaciology. Hydrology and hydrography, hydrology जो है ये जो है प्लांट्स से रिलेटेड और पानी से रिलेटेड, वाटर से रिलेटेड स्टडी होती है कि वाटर, सॉरी वाटर से रिलेटेड, हाइड्रो का मतलब होता है पानी, तो वाटर से रिलेटेड इसमें जो है क्या होती है, स्टडी होती है। फिर क्या है लैंडस्केप एंड इकोलॉजी। लैंडस्केप और इकोलॉजी में क्या होता है, ज़मीन से रिलेटेड स्टडी करते हैं। जो जोग्राफर्स होते हैं जो लैंडस्केप और इकोलॉजी को स्टडी करते हैं, उसमें उनकी जो ब्रांच होती है लैंडस्केप और इकोलॉजी वाले, वो ज़मीन से रिलेटेड, लैंडस्केप से रिलेटेड, ठीक है, उससे रिलेटेड क्या करते हैं, स्टडी करते हैं और उस पर ही रिसर्च करते हैं। पीडोलॉजी क्या है, सॉइल से रिलेटेड, सॉइल से कि सॉइल कैसे बनी, उसका फॉर्मेशन कैसे हुआ, उसके वहाँ पर बेसिक है या फर्टाइल है या वहाँ पर एसिडिक सॉइल है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। फिर क्या है जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी क्या है, ये भी जियोमॉर्फोलॉजी, ये भी हमारा जो है हमारा ये लैंडस्केप से रिलेटेड होता है, मतलब हमारा जो एरिया है कि प्लेन है, प्लेट्यूज है, ये सब चीज़ें, ठीक है। फिर है ओशियनोलॉजी। ओशियनोलॉजी में स्टडी क्या होती है, ओशियन से रिलेटेड, ओशियंस के बारे में हम स्टडी करते हैं। नेक्स्ट है हमारा 14 हर्ब्स एंड स्पाइसेस, ठीक है। Part 4 यहाँ पर भी आप मेंशन कर दिएगा और यहाँ पर डेट मेंशन कर दिएगा जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगी। हर्ब्स एंड स्पाइसेस, कुछ हर्ब्स और स्पाइसेस जो कि हम आमतौर पर अपने घरों में यूज़ करते हैं, वो मसाले, वो हर्ब्स, उनके हम यहाँ पर स्टडी करेंगे हम। Herbs have a fine flavour and are beautiful to look at. Herbs क्या होते हैं, उनका फाइन फ्लेवर होता है, उनका टेस्ट बहुत अच्छा मज़ेदार होता है और देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं, ब्यूटीफुल लगते हैं to look. There are small plants mostly, perennials usually with a soft stem. और ये आम तौर पर छोटे प्लांट होते हैं, छोटे पौधे होते हैं जो कि पेरिनियल्स होते हैं, usually with a soft stem, और इनकी यूजुअली आमतौर पर छोटी और सॉफ्ट स्टेम्स होती हैं। These easily grown plant add beauty to your garden. और ये आम तौर पर जो ग्रोन प्लांट है, ये जो उगाए जाते हैं प्लांट, ये आपके गार्डन में खूबसूरती पैदा कर देते हैं। आइडेंटिफाई द फॉलोइंग प्लांट्स। अब यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी हैं, इनके हमें प्लांट्स के क्या करने हैं, नाम लिखने हैं। आपने करी पत्ता सुना होगा, ठीक है, करी पत्ता सुना होगा आपने, तो उसे हम क्या है, ये करी पत्ता है, ये करी लीव्स है। ये है क्लोव, मतलब जो हमारा लौंग होती है उसका पत्ता, ठीक है, क्या है ये क्लोव, क्लोव कहते हैं लौंग, तो ये लौंग का पत्ता है। फिर ये क्या है, बे लीव्स, ठीक है। ये सब स्पाइसेस और शर्ब्स हैं, मतलब ये मसालों के तौर पर हम अपने खानों में, घरों में, डिशेस में क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, और हमारे गार्डन में अगर हम इसे लगाते हैं तो खूबसूरत भी लगते हैं। फिर क्या है, कोरिएंडर। कोरिएंडर तो आपने सुना होगा, धनिया, धनिया का पत्ता जो होता है वो क्या होता है, कोरिएंडर, धनिया का पत्ता आपने सुना होगा, ठीक है। तो ये क्या है, कोरिएंडर, धनिया पत्ता जिसे कहते हैं। फिर क्या है, लीफ ओनियन, जिसे यहाँ पर पत्ते वाली प्याज जो कहा जाता है, तो वो क्या है, leaf onion, L E A F, ठीक है, लीफ ओनियन। फिर क्या है, जिंजर यानी अदरक, ये तो सबको ही पता है। ये है एमल्टॉस, इसका बाकायदा पूरा एक काफ़ी बड़ा प्लांट होता है, ठीक है, बड़ा पेड़ होता है इसका। ये हम किस लिए यूज़ करते हैं, ये हम एज आ स्पाइस यूज़ करते हैं। नेक्स्ट ये हमारा है, इसे आप कट कर दिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, अब यहाँ पर बासिल्स, बासिल्स क्या है? बेसिल्स साइंटिफिक नेम है इसका ओसिमम बेसिलियम, तुलसी का पत्ता है ये, मिंट फ्लेवर फैमिली से है ये। इस बासिल्स मतलब मिंट, जो हम तुलसी कहते हैं, तुलसी का होता है ये बासिल्स, ठीक है। इसे आप कट कर दिए क्योंकि इस तरह का ये कहीं पर आंसर इसका मैच नहीं हो रहा है, इसके रिलेटेड कई नाम्स आ रहे हैं, इसके रिलेटेड, इससे रिलेटेड कई नेम्स आ रहे हैं, तो इसके कई नेम्स हो जाएंगे, तो इसे आप कट कर दिए। नेम्स हमारा, नेक्स्ट है हमारा बेसिल्स। बेसिल्स होता है हमारा तुलसी का पत्ता। साइंटिफिक नेम क्या है इसका? ओसिमम बेसिलियम। फैमिली इसकी किस फैमिली से है? मिंट फैमिली से है। कॉमन नेम है इसका बेसिल या स्वीट, स्वीट बेसिल्स, बेसिल भी कहते हैं उसे, स्वीट बेसिल्स भी कहते हैं। क्लोव यानी लौंग, लौंग इसका साइंटिफिक नेम क्या है? सिजिगियम एरोमेटिसियम। साइंटिफिक नेम वो होते हैं जो पूरी दुनिया में सभी सेम नाम यूज़ करते हैं। हम हो सकता है यहाँ पर क्लोव कह रहे हों, अमेरिका में से कुछ और कहते हों, या हो सकता है हम यहाँ पर इसे लौंग कहते हैं, अमेरिका में या गुजरात में या कहीं पर कुछ और कहते हों, ठीक है। तो साइंटिफिक नेम एक ऐसा नेम लिख दिया जाता है जो कि हर जगह पर सेम ही नाम होगा। तो अगर हम वो नाम वहाँ जाके कहेंगे तो उन लोगों को अलग नहीं लगेगा, वो कहेंगे अच्छा ये साइंटिफिक नेम बता रहा है उस चीज़ का, तो वो समझ जाएंगे, इसलिए साइंटिफिक नेम रखे जाते हैं। क्या नाम है इसका? सिजिजियम, सिजिगियम एरोमेटिसियम। फिर क्या है फैमिली, किस, किस फैमिली से है ये? मिर्टेसिया फैमिली, मिर्टेसी फैमिली से है। फैमिली मतलब किस पौधे के से रिलेट करती है या किस फैमिली से है। कॉमन नेम इसका क्या है? क्लोव कैरी, कैरियोफिलस कॉमन वेसल्स। क्या है इसका? क्लोव कैरियोफिलस कॉमन बासिल्स। गार्लिक, लहसुन, आपने सुना ही होगा। साइंटिफिक नेम क्या है इसका? एलियम सैटिवम। गार्लिक, लहसुन को हम क्या कहते हैं? इसका साइंटिफिक नाम क्या है? एलियम, एलियम सैटिवम। मतलब आप अगर कहीं भी जाके एलियम, एलियम सैटिवम कहेंगे तो वो समझ जाएगा कि आप लहसुन कहना चाह रहे हैं। हो सकता है लहसुन को वहाँ पर कुछ और नाम बोला जाता हो, तो आप अगर कहेंगे लहसुन दे दो हमें एक किलो, तो वो नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि हो सकता है वहाँ पर लहसुन को कुछ और कहा जाता हो। तो अगर आप कहेंगे एलियम सैटिवम चाहिए मुझे, तो अगर उसे नहीं भी पता होगा तो वो सर्च करके कहीं से ही पता कर लेगा, अच्छा इसे लहसुन चाहिए, ठीक है। किस फैमिली से है ये? एमेरिलिडेसिया, एमेरिलिडेसिया फैमिली से है। कॉमन नेम क्या है इसका? गार्लिक या हर्मेक गार्लिक, कुछ भी कह सकते हैं इसे। फिर है नेक्स्ट हमारा जिंजर यानी अदरक। साइंटिफिक नेम क्या है इसका? जिंजीबर ऑफिसिनेल। क्या नाम है इसका? जिंजीबर ऑफिसिनेल। किस फैमिली से है ये? जिंजीबेरेसी फैमिली से है ये। कॉमन नेम इसका क्या है? कॉटन जिंजर या जमाइका पेपर। इसे हम कॉटन जिंजर भी कहते हैं और जमाइका पेपर भी कहते हैं, और सिंपली हम जिंजर भी कहते हैं यानी अदरक। अब यहाँ पर आपका pps का कोर्स कंप्लीट हो गया, तो यहाँ पर आप मेंशन कर दिए pps कोर्स कंप्लीटेड, यहाँ पर डेट लिख देगा जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी उसी दिन की, मतलब उस आज जैसे यहाँ पर आप जो डेट लिखेंगे वही डेट यहाँ पर मेंशन कर दिएगा, यानी इस दिन हमारा कोर्स कंप्लीट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, जीके का आपका pps का कोर्स भी कंप्लीट हो गया। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।